एक बार एक शहर में दो दोस्त रहते थे वो दोनों दोस्त एक दिन समुद्र किनारे शंक इखटा करने के लिए गए ताकि उन्हें शंकों को बेच कर वो अपने लिए कुछ पुझी जमा कर पाए दोनों दोस्त तो शंक इखटा करी रहे थे तो अब वो लग गया बड़े शंग की तलाश में उसने खूब ढूंडा खूब मेनत की लेकिन फिर भी उसे बड़ा शंग हासिल नहीं हुआ और उस बड़े शंग के चक्कर में उसे जितने भी छोड़े शंग मिलते उन सारे शंगों को उठा करके फेक देता क्योंकि उसके दिमाग में वो बड़ा शंग था कि मुझे किसी भी हालात में वो बड़ा शंग चाहिए ताकि मैं थोड़े ज़्यादा पेसे कमा पाऊ तो बड़े शंग की तलाश में दोपर से शाम हो गई शाम से रात हो गई तो ना तो उसे बड़ा शंग मिला और बलकि जो छोड़े शंग उसे मिले थे उन शंगों को भी उसने फेक दिये तो उसके हाथ में कुछ नहीं आये और जो पेला वाला दोस्त था उसके पास एक बड़ा शंग था और कुछ छोड़े शंग थे तो रात होगी और वो दोनों दोस्त घर जाने लगे तो घर जाते वक्त पेला वाला जो दोस्त था उसने अपने शंक बेश दिये तो उसके पास एक जो बड़ा शंक था उसके उसे मिले 1000 रुपे और जो छोड़ी-छोड़ी शंक उसके पास में थे उसके उसे मिले 3000 रुपे और ये जानकर उस दूसरे वाले दोस्तों को बहुत दुख हुआ कि काश मुन छोड़े चोड़े शंकों को फेकता नहीं तो अभी मेरे पास इससे भी ज़्यादा कमाई होती उसकी दोस्तों उसे बताया कि जो छोड़े छोड़े शंक्तों ने फेक दिये थे न उनी को मैंने अपने पास कलेट कर लिया और उनी के वैसे मुझे मिले 3000 रुपे और ये जानकर वो दूसरा वाला दोस्त और भी ज़्यादा निराश हो जाता है इस कहानी को बताने का मेरा मकसद बिल्कुल साफ है कि हम बड़ी बड़ी चीजों के चक्कर में कई सारी छोड़ी छोड़ी चीजे या फिर ये कहीं कि कई सारे छोड़ी छोड़े मों के हास से गवा देते हैं हम अमारी डेटोडे लाइफ में भी कई सारी छोटी-छोटी चीजों को इग्नोर करते हैं लेकिन ये बार आपको जान देनी चाहिए कि ये छोटी-छोटी चीज़े आगे जाकर बहुत विशाल रो धरन कर लेती हैं हर छोटी चीज़ पर ध्यान लगाओ, उसे इग्नोर मत करो आगी जाकर आपको इसकी आहिमेद पदा चलेगी मैं ये भी नहीं के रहाओ कि आप छोटा सोचो और छोटा ही करो मेरा कहना का मतलब ये कि आप सोचो बड़ा लेकिन उसके लिए हर वो छोटा काम करो जिससे की आपका लक्ष आपको हासिल हो दोनों दोस्तों का लक्ष एक ही था, वो था पेशा लेकिन पहले वाले दोस्तों ने बड़े पर फोकस किया और छोटे पर भी फोकस किया और दूसरे वाले दोस्तों ने से बड़े पर फोकस किया चोड़ी चोड़ी चीजों को इग्नोर कर दिया और जहां उसे ज़्यादा पेसे मिलने जाए थे वहां उसे एक रूप्या भी नहीं मिला और अंत में सिर्फ इतना ही कहना जाओंगा कि चोड़ी चोड़े बदलाव ही बड़ी काम्याभी का हिस्सा होते हैं इसी तरह के और भी वीडियोज को देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकंगा प्रेस करें मैं उनलगा आप सब्सक्राइब आइन वीडियो तब तक लिए जाई हिंग जाई भाराट